USB charging, tubeless tyre और बहुत कुछ। हीरो ने महज इकसठ हज़ार में लॉन्च की ये किफ़ायती bike. Hero H F deluxe भारतीय बाजार में काफ़ी मशहूर है और स्प्लेंडर प्लस के बाद ये ब्रांड की दूसरी बेस्ट सेलिंग मॉडल है। 2023 HF deluxe को एक नया स्ट्राइप्स पोर्टफोलियो भी मिलता है, जो बाइक के लिए एक नया ग्राफिक्स थीम है। कम्यूटर बाइक्स की डिमांड भारतीय बाजार में सबसे ज़्यादा है और इस सेगमेंट में हीरो मोटोकॉर्प का कोई जवाब नहीं है। अब देश की सबसे बड़ी दोपहिया वाहन निर्माता कंपनी हीरो मोटोकॉर्प ने अपनी मशहूर model hero H F deluxe को अपडेट करते हुए इसके लेटेस्ट मॉडल को लॉन्च किया है। कंपनी ने इस बाइक में नए मानकों के अनुसार अपडेटेड इंजन के साथ ही कुछ खास फीचर्स को भी शामिल किया है, जो कि इसे बतौर कम्यूटर बाइक काफ़ी बेहतर बनाते हैं। हीरो HF deluxe को कंपनी ने कुल दो वेरिएंट्स में लॉन्च किया है। इसके base model kick start variant की कीमत साठ हज़ार सात सौ साठ रुपये और सेल्फ स्टार्ट मॉडल की कीमत छियासठ हज़ार चार सौ आठ रुपये एक्स शोरूम दिल्ली तय की गई है। ये नई बाइक चार नए रंगों में पेश की गई है, जिसमें Nexus blue, candy blazing red, black के साथ हैवी ग्रे और स्पोर्ट्स रेड के साथ ब्लैक कलर शामिल है। साथ ही एक नया कैनवास ब्लैक वेरिएंट भी पेश किया गया है। Canvas black canvas black edition को पूरी तरह से ब्लैक थीम से सजाया गया है, जिसमें बॉडी पर कोई डीकल नहीं दिया गया है। Fuel tank, body work, front visor और यहाँ तक कि grab rail, alloy wheel, engine के साथ साथ एग्जॉस्ट कवर सभी काले रंग में तैयार किए गए हैं, जो मोटरसाइकिल को एक स्लीक लुक देते हैं। कम कीमत में स्पोर्टी लुक का मजा लेने वालों के लिए ये एक बेहतर विकल्प साबित होगी। नई हीरो HF deluxe में क्या है खास? हीरो HF deluxe भारतीय बाजार में काफ़ी मशहूर है और स्प्लेंडर प्लस के बाद ये ब्रांड की दूसरी बेस्ट सेलिंग मॉडल है। 2023 HF deluxe को एक नया स्ट्राइप्स पोर्टफोलियो भी मिलता है, जो बाइक के लिए एक नया ग्राफिक्स थीम है। नया स्पोर्टी ग्राफिक्स बाइक के विजुअल अपील को और भी बेहतर बनाते हैं। नए स्ट्राइप्स ग्राफिक्स को headlamp cowl, fuel tank, side panel और अंडरसीट पैनल पर देखा जा सकता है। इस कम्यूटर बाइक के इंजन को नए आरडीई नॉर्म्स के तहत अपडेट किया गया है। इसमें कंपनी ने पहले की ही तरफ सत्तानवे दशमलव दो सीसी की क्षमता का air cooled single cylinder engine इस्तेमाल किया है, जो अधिकतम 8 पीएस की पावर और 8 एनएम का पीक टॉर्क जनरेट करता है, जिसे चार स्पीड गियरबॉक्स से जोड़ा गया है। 2023 हीरो सेल्फ और सेल्फ I three S variant में ट्यूबलेस टायर्स के साथ बतौर स्टैंडर्ड आती है, जबकि एक यूएसबी चार्जर यूएसबी वैकल्पिक एक्सेसरी के रूप में दिया गया है। अन्य फीचर्स के तौर पर इस बाइक में side stand engine cut off, गिरने पर इंजन कट ऑफ और दोनों सिरों पर 130 मिलीमीटर ड्रम ब्रेक दिया गया है। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें।